हलो एब्रीबन आप सब कैसे हो आए हो आप सभी अच्छे होंगे मैं आपको प्रीबियस वीडियो में जीओसी बढ़ा रहा था जीओसी के मैंने आपको बताया था रीजेंट के टाइप और मैं आपको बता रहा था Electronic Displacement, Displacement में, Electronic Displacement में हम पढ़ रहे थे Permanent Electronic Displacement और Temporary Electronic Displacement तो दोनों को पढ़ रहे थे हमने Permanent में फिर पढ़ा था Inductive Fact आज हम Inductive Fact के बारे में जानेंगे, Inductive Fact है क्या देखे Inductive Fact, Inductive Fact नाम सही पता चल रहा है Induce Induce हुआ है, किसी के कारण Induce हुआ है, और किसके कारण Induce हुआ है It is Induced Due to the Difference Difference of Electron Negativity क्या हैगा? Difference of Electron Negativity between Carbon and Another Carbon से जुड़ा हुआ कोई भी दूसरे हम है उसके मद जो Electron Negativity Difference होता है बिद्दूत्रिंता में अंतर होता है उसके कारण क्या Induce होता है Inductive Effect अब जो Inductive Effect है क्या? It is the Permanent Displacement जो मैं आपको पहले बताया है और यह Permanent Displacement किसका होता है? Sigma Electrons का किसका होता है? Sigma Electrons का It is the Permanent Electronic Displacement of Sigma Electron Along with Carbon Chain यही लिखा हुआ है It is the Permanent Displacement of Sigma Electron Along with Carbon Chain मतलब कारण चैन में Sigma Electrons का Displacement होता है Permanent Electronic Displacement होता है वो ही क्या होता है? Inductive Effect यह कब होता है? When Atom Group has Different Electron Negativity यह कब होता है? जब Atoms और Group के मद Different Electron Negativity वाले Atoms जुड़े हो जैसे यदि हम मैंने ले लिया इदर भी Carbon और इदर भी Carbon तो दोनों की दोनों सेम है दोनों की Electron Negativity सेम है तो यहाँ पर Eye Effect जनरेट नहीं होगा यदि यहाँ पर मैंने कोई एटम ले लिया Z और सपूज किया इसकी Electron Negativity कम है या ज़्यादा है वो मैंने बोला है कि इसकी Electron Negativity इससे Different है तो यहाँ पर क्या Induce होगा? Inductive Effect क्या Induce होगा? Inductive Effect और यह क्या होता है? It is the Distance Dependent Effect मतलब यह Distance पर Depend करता है जैसे सपूज आपने यह सपूज किया Z और यदि Z मैंने ले लिया High Electro Negative यह क्या है? Z is High Electro Negative है वजाए कारवन के Z क्या करेगा? अपनी और Electron को Attract करेगा अपनी और Electron को Attract कर रहा है और यदि Z की Electro Nequity कारवन से क्या है? कम है तो क्या होगा? यह कारवन अपनी और Electron को अकरसित करेगा तो Inductive Effect के लिए जरूरी क्या है? Difference in Electron Negativity कि Electron Negativity में Difference होना चाहिए और यह Distance Dependence कैसे है? जैसे कोई कारवन चेहन है सबोज CS3 CS2 CS2 Z यह कोई कारवन चेहन है यह कोई ग्रूप जुड़ा हुआ है Z सबोज अब यह कौन सब Inductive Effect है प्लस है माइनस है अब भी हम नहीं कह रहे है यह कोई भी ग्रूप जुड़ा हुआ है यदि इसकी Electron Negativity जादा है मतलब यह माइनस ही सुकर रहा है Electron Negativity of Z जादा है तो यह यहाँ पर अपना Effect जादा लगाएगा फिर दूसरे कारवन पर इसका Effect थोड़ा कम हो जाएगा तीसरे कारवन पर थोड़ा कम हो जाएगा चौथे कारवन पर आकर खतम हो जाएगा इसका Effect मतलब यह क्या है Distance Dependent Effect मतलब कम दूरी पर जादा लग रहा है अधिक दूरी पर कम होता जा रहा है दीरे दीरे तो हम यह कह सकते है कि जो Inductive Effect होता है Distance के Inversely Proportional to होता है तो मैं यह कह सकता हूँ Eye Effect Eye Effect जो होता है और पर बन अपॉन टूर्शनल होता है Distance मतलब दूरी के बित्कुर्मान उपाती अब यहाँ पर क्या है कि Carbon और Hydrogen में कोई भी Inductive Effect नहीं पाया जाता थोड़ा बहुत माइन्यूट अंतर होता है इनकी Electron Activity में इसलिए हम कहते हैं कि Carbon और Hydrogen के मद कोई भी Inductive Effect नहीं पाया जाता Next है आपका Inductive Fact Depend on the Difference in Electron Negativity जो मैंने शुरू में बताया था कि Difference in Electron Negativity के कारण ही उत्पन हुआ है तो यह Depend भी उसी पर करेगा अब देखिए Electron Negativity किस पर Depend करती है हमको यह भी तो पता होना चाहिए कि हमने Inductive Fact का तो देख लिया कि यह Difference in Electron Negativity पर Depend करता है लेकिन Electron Negativity भी तो किस पर Depend करती है देखिए अब हम देखेंगे कि Electron Negativity जो होती है किन Factors पर Depend करती है जो आपकी Electron Negativity है वो Depend करती है दो Factors पर पहला आपका Factors आता है Nature of Element पहला Factors कि आता है Nature of Element Inductive Fact डिपेंड करता है Electron Negativity Electron Negativity करती है दो Factors पर पहला Nature of Element और दूसरा आता है Percent as Character दूसरा क्या आता है Percent as Character अब Nature of Element में हम क्या देखते है जब हम Periodic Table पढ़ते है तो Left to Right चलने पर Left to Right चलने पर Electron Negativity इंक्रीज होती है तो मैं यह कह सकता हूँ यहाँ पर Electron Negativity इंक्रीज हो रही है तो Electron Negativity इंक्रीज हो रही है तो मतलब Inductive Effect भी इंक्रीज होगा तो Electron Negativity इंक्रीज हो रही है Example आपने देखा होगा Nitrogen पहले आता है Left आता है Left to Right गए Fluorine की सबसे ज़ादा होती है और Up to Down चलने पर Up to Down चलने पर Electron Negativity क्या होती है Decrease होती है और Decrease होती है तो Inductive Effect भी क्या होगा Decrease होगा अब देखें Percentage Character Percentage Character Depend करता है तीन Factors भी पहला आपका आता है Hybridization पहला आपका क्या आता है Hybridization दूसरा आता है आपका Bond Angle तीसरा आता है आपका Ring Size तीन Factors भी डिपेंड करती है Hybridization Percentage Character Hybridization Bond Angle और Ring Size देखें Hybridization अपन औरगेनिक केमेस्टी पढ़ रहा है औरगेनिक केमेस्टी मुशली तीन ही होते है Hybridization एक तो SP दूसरा SP2 तीसरा SP3 अब बताओ इनमेंसे आपको देखकर ही पता चल रहा हुआ कि किसमें सबसे ज़्यादा Percentage Character है Percentage Character कैसे निकालेंगे कि Total Orbital किते हैं इसमें 2 S के किते हैं 1 तो 1 by 2 into 100 किता आगया 50% यहाँ पर S के किते हैं 1 Total Orbital किते हैं 3 क्योंकि 1 S का 2 PK तो 1 by 3 into 100 यहाँ किता आगया 33% इधर यहाँ पर 25% तो सबसे जित्ता ज़्यादा Percentage Character उत्ती ही ज़्यादा Electronegativity उल्टी ज़्यादा Electronegativity तो उत्ता ही ज़्यादा Inductive Effect तो यह आपको बास समझ में आ गई होगी कि सबसे ज़्यादा कहां होगा SP में SP में Percentage Character तो जहां पर भी SP Hybridized Atom है Carbon Atom उसकी Electronegativity ज़्यादा होगी SP2 की कम होगी SP3 की उससे भी कम होगी Next आता है Bond Angle यहाँ पर देखे SP में Bond Angle कित्ता होता है 180 degree 180 degree यहाँ पर Bond Angle कित्ता होता है SP2 में 120 degree यहाँ पर Bond Angle कित्ता होता है 109 degree 28 मिराट अब देखे %S किसमें ज़्यादा है SP में मतलब जित्ता ज़्यादा Bond Angle होगा उसमें %S करेक्टर भी उत्ता ज़्यादा होगा तो मैं यह कह सकता हूँ कि %S करेक्टर proportional to Bond Angle यह भी सही है और कैसे निकालते हैं वो बता देता हूँ निकालते हैं cos theta S करेक्टर S माइनस 1 इसके according हम क्या निकालते हैं Bond Angle Ring Size अब यह आता है Ring Size Ring Size में होता है कि जो छोटी रिंग होती है उसका % करेक्टर कम होता है या सॉरी जो छोटी रिंग होती है उसका % करेक्टर ज़्यादा होता है और उसकी electron negativity भी ज़्यादा होती है जैसे आपको example से बताता हूँ यह आपने लिख लिया होगा एक बार इसे लिख लीजिए लेखिए Ring Size Ring Size हम पढ़ते हैं Comparatively जैसे कोई एक 3-membered ring जुडी हुई है एक इसी से जुडी हुई है 4-membered ring मैंने बोला एक 3-membered ring जुडी हुई है एक जुडी हुई है 4-membered ring मैंने बोला है कि जो छोटी वाली ring होती है Small ring की Percentage Character या Small ring की Electron negativity ज़्यादा होती है यहाँ पर लिख सकते हैं चाहे रिंग साइज में Small ring Heads More Electron negativity जब इसकी percent आपको पता है इसकी electron negativity ज़्यादा है तो यह हम पर जो bond के electron को अपनी ओर कीज़ेगा मतलब यह minus i शो करेगा तो यह plus i इस परकार देखते हैं कि हम कौन सी कौन सीजबाली ring तो more electronegative है कौन सी less electronegative है तो ध्यान रखना हमेशा कि जो छोटी ring होती है वो high electronegative होती है जो बड़ी ring होती है वो less electronegative होती है यह आपको समझ में आ गया होगा यह तो है आपका inductive effect depend किस पर कर रहा है अब हम पढ़ते हैं inductive effect के type type of inductive effect देखें मैं inductive effect के type बता रहा था plus i और minus i दो परकार के होती है अब plus i हम देखते हैं कि जो group जुड़ा हुआ है पर group कौन सा जुड़ा हुआ है जैड तो हम देखेंगे कि जैड पर कौन सा effect induce हो रहा है उसे बोलेंगे plus i या minus i यदि जैड की electronegativity carbon से कम है तो मतलब carbon अपनी और electron कीचेगा तो जैड पर कौन सा charge generate होगा positive charge और positive charge generate होता है तो कौन सा effect plus i effect यहाँ पर कौन सा charge generate हो रहा है negative तो यहाँ पर कौन सा effect minus i effect यह कब है जब जैड की electrone negativity ज़ादा है carbon से देखे अब हम पढ़ते है order of plus i order of minus i order जो हमारे हम compound पढ़ेंगे उनमें यह groups लगे होंगे और यह groups लगे हुए है तो उनमें से किसका plus i ज़ादा होता है किसका minus i ज़ादा होता है वो देखते है तो हम कौन सा order follow करेंगे यह तो सबसे पहले order में सबसे पहले क्या आता है CH2 minus फिर NH minus oxygen minus CO2 minus 3 degree 2 degree 1 degree alkyl samoo 3 degree alkyl samoo 2 degree alkyl samoo 1 degree alkyl samoo फिर ethyl samoo फिर CT3 मतला H की जगे जो आपका hydrogen का समस्थाने कै titrium वो फिर deuterium वाला CD3 H मतला आपका methyl samoo फिर भई titrium deuterium और hydrogen यह तो हो गए आपके plus i के यह सबी किस प्रकार का effect देते है plus i effect second आता आपका order of minus i effect minus i में आपको यह सबी याद करने है और mostly याद करने है आपको NO2 से लेके यहां तक सबसे पहले क्या आता है OF2+, OR2+, NF3+, NCL3+, NRT+, NS3+, उसके बाद NO2 CN SO2R CHO ketone समू carboxlic acid समू फिर halogen आती है fluorine chlorine bromine iodine फिर आपका आता है ether समू उसके बाद आता है आपका alcohol समू उसके बाद ethine उसके बाद vinyl group यह आपको समझ में आ गया होगा order अब इसी का एक यह तो हो गया आपका inductive effect होता क्या है इसका order क्या है inductive effect क्या कित्ते type है अब हम पढ़ेंगे inductive effect की application कि inductive effect लगाते कहा है use कहा होता है inductive effect हमने पढ़ लिया कि यह inductive effect होता है लेकिन use कहा होता है inductive effect man तो वो है आपका तो आपके जो syllabus में है वो दो applications है inductive effect की पहली applications आती है आपकी stability of intermediate कि intermediate की stability को किसके द्वारा देखेंगे inductive effect के द्वारा दूसरी आपकी आती है acidic nature of the compound यह बहुत important है आपके 3rd year तक काम आएगी acidic nature of the compound देखिए यह आपको समझ में आ गया होगा अब हम पढ़ते है application of inductive effect और उसमें भी आपके सर्थ दोई application है पहला तो क्या है stability of intermediate दूसरा क्या है आपका acidic nature of the compound यह दो है आपके में आपके syllabus में तो हम सबसे पहले क्या पढ़ते है stability of intermediate देखिए stability of intermediate में आपके कार्ब organic chemistry में mostly दो ही intermediate काम आते है एक तो कार्बो कैटा है और एक कार्ब एनाय है तो देखिए आपर कितने intermediate होंगे आपके दो पहला होगा कार्बो कैटायन दूसरा होगा कार्ब एनायन अब इनकी stability जानने से पहले एक आपको line याद रखनी है कि neutral species हमेशा charge species से ज़्यादा stable होती है मैंने क्या बोला है कि उदासीन जो species होती है neutral species होती है वो हमेशा ज़्यादा stable होती है वजाए charged के यह लिखा है मैंने neutral species is always stable than charged species अब देखें यहाँ पर क्या है कार्बो कहता है इस पर कौन सा चार्ज है positive इस पर क्या है कार्ब एनायन इस पर कौन सा चार्ज है negative इस पर positive चार्ज है अब आप बताईए मेरे को positive को neutral की तरफ ले जाना है मतलब positive चार्ज कब आता है जब उसके पास electron की कमी है अब हम उसे neutral की तरफ ले जाएंगे तो मतलब उसके लिए electron देने पड़ेंगे तो इसकी stability कब बढ़ेगी जब इसके साथ ऐसे group जुड़े हों जो electron donate करें या electron release करें तो हम मैं कैसकता हूं कि जो कार्बोकेटाइन की stability होती है stability of कार्बोकेटाइन is proportional to electron releasing group जो कार्बोकेटाइन की stability होती है वो proportional to होती है electron releasing group मैंने reason बताया है कार्बोकेटाइन की किसकी तरह मानलो विकारी की तरह और विकारी संतोष्ट कब होगा जब उसको हम पैसे देंगे ऐसा तो है ने कि हम उससे पैसे छेनने लग जाए तो वो संतोष्ट हो जाए फिर तो हम कोई मारेगा इससे बेटर क्या है कि हम विकारी को पैसे देते हैं तो वो संतोष्ट हो जाता है संतोष्ट हो जाता है इसी यही हाल किसका है कार्बोकेटाइन को कार्बोकेटाइन का यदि हम ऐससे एक ग्रुप जोड़ दें जो उसको electron donate करें तो यह किसकी साइड जाएगा neutral की साइड और neutral की साइड जाएगा तो आपको पता है जब कोई भी स्पेसी चार्ज से neutral की और बढ़ती है तो उसकी stability increase होती है तो इसकी भी stability क्या होगी increase होगी मैंने किस से compare किया इसकी एक वेगर से विकारी से यह विकारी है विकारी को जब तक आप पैसे नहीं दोगे तब तक वो आपका पीछा नहीं छोड़ेगा इसी विकारी वो unstable होगा मतलब उसके पास कमी है इसके पास भी किसकी कमी है electrons की कमी है यह भी इसको इसके इससे हम electron releasing मतलब electron देने वाले ग्रुप जोड़ देंगे तो यह क्या हो जाएगा stable और आपको बता दूँ कि electron देने वाले ग्रुप कौन से होते हैं plus i समूवाले ध्यान रखना आप लिख लेना चाहे साइड में plus i वाले समूव होते हैं वो electron releasing ग्रुप होते हैं minus i समूवाले होते हैं वो कैसे होते हैं electron withdrawing ग्रुप इस line को लिख लेना खाएं भी तो मैं यह लिख सकता हूँ कि stability of carbocation proportional to plus i effect मैंने यह लिखा है और यदी मैं यह कह दूँ 1 upon proportional minus i effect यदी यह पहले इसके पास पैसो की कमी है और आप इस पैसे पैसे छीन के और ले गए तो यह तो unstable हो जाएगा मतलब पागल हो जाएगा पागल हो जाएगा तो ही यह उसी sense में हम बात करेंगे carbocation की कि यह भी unstable हो जाएगा और react करने लगेगा बहुत इसकी reactivity बढ़ जाएगी तो हमको stability देखनी है तो stability के लिए हम क्या खाएगे कि carbocation की जो stability होती है electron releasing group के proportional to होती है या plus i समू के proportional to होती है plus i effect के proportional होती है क्योंकि plus i कैसे होते है electron releasing और यदि इससे minus i जुड़े हुए मतलब electron खीचने वाले पहले ही कमी है और खीचने वाले जुड़ गये तो इसकी stability क्या हो जाएगी कम हो जाएगी तो यह कह सकते हैं कि carbocation की stability होती है वो plus i के तो proportional और minus i के क्या होती है inversely proportional होती है example देखते हैं हम इसका carbocation को हम बाद में देखेंगे example देखें इसका देखेंग देखेंगे इसकी अब इनका stability order देखते हैं अब देखेंगे ये भी carbocation है ये भी carbocation है और ये भी carbocation है इससे जुड़ा हुआ group कौन सा है CS3 CS3 का मैंने बताया है कौन से effect लगता है plus i effect लगता है इसका plus i effect यहाँ पर एक plus i लग रहा है यहाँ पर carbocation में देखेंगे एक plus 1 CS3 दूसरा CS3 इधर भी plus i इधर भी plus i तो यहाँ 2 plus i हो गई यहाँ पर 3 CS3 है तो यहाँ 3 plus i हो गई अब देखेंगे इसके पास कमी है इसको neutral की ओर जाना है मतला इसको electron density की ज़रूत है यह आपको थोड़ी बहुत electron density दे रहा है CS3 इसी की double इसको मिल रही है इसकी triple इसको मिल रही है तो कौन ज़्यादा संतुस्थ होगा कौन ज़्यादा satisfied होगा यह वाला carbocation कौन ज़्यादा neutral होगा यह वाला carbocation क्योंकि इसको electron density की आप मिल रही है ज़्यादा मिल रही है मैंने यही तो बोला है जित्ता ज़्यादा प्लस आई stability of carbocation उपती ज़्यादा तो यहाँ पर 3 प्लस आई है यहाँ पर 2 प्लस आई है यहाँ पर 1 प्लस आई है तो प्लस आई सबसे ज़्यादा कहाँ पर है इस वाले carbocation पर तो यह वाला carbocation कितने degree है 3 degree तब ही तो हम बोलते है 3 degree carbocation is more stable than 2 degree than 1 degree इसलिए यह वाला carbocation जो number 3 है आपका यह ज़्यादा stable होगा number 2 उससे कम number 1 उससे कम तो हम इसकी stability order लेखेंगे तो number 3 number 2 number 1 reason क्या है reason क्या लेखेंगे हम कि left to right चलने पे हम क्या लेखेंगे कि left to right चलने पे plus I effect increase हुआ है जित्ता ज़्यादा plus I effect increase होता है stability of carbocation stability stability of carbocation increases तो सबसे ज़्यादा carbocation की stability कहा होगी यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर तो 3 plus आई है जित्ते ज़्यादा plus आई उत्ती ज़्यादा stability यह सब को समझ में आ गया होगा आपको हम next बहुत सारे example next वीडियो में करेंगे तो एक बार हमें फिर revise कर देता हूँ इस inductive effect की application को द्यान से देख लेना stability of intermediate हमने देखे थे दो intermediate होते हैं कार्वोकेटाइन कार्वेनायन हम बात कर रहे थे कार्वोकेटाइन कार्वोकेटाइन positive charge मतलब इसके पास electron की कमी है और हम इसको neutral बनाने के लिए क्या करेंगे इसको electron दिये जाएंगे मतलब इसको neutral करना है तो हम इसको donor हो या जो electron release करें तो मैंने यही बोलाए कि कार्वोकेटाइन की stability जित्ते electron releasing group ज़्यादा होंगे उत्ती ही बढ़ेगी proportional to होती है फिर मैंने बोलाए आपको यहाँ पर बताया कि plus I वाले जो समू होते हैं वो electron releasing होते हैं minus I वाले electron withdrawing होते हैं plus I वाले समू जित्ता ज़्यादा plus I बढ़ेगा उत्ती ज़्यादा कार्वोकेटाइन की stability बढ़ेगी सबसे मैंने neutral और charge हमको neutral की तरफ ले जाना है कार्वोकेटाइन हो या कार्वैनाइन हो और कार्वोकेटाइन को neutral ले जाने के लिए electron releasing group जोडेंगे इसलिए electron releasing group के proportional हो गया plus I के proportional हो गया इधर मैंने आपको example देके बताया कि यहाँ पर एक plus I है तो यहाँ पर दो plus I यहाँ पर तीन plus I plus I सबसे ज़्यादा कहाँ पे third में third में सबसे ज़्यादा प्लस जित्ते ज़्यादा plus I उत्ती ज़्यादा stability जित्ते ज़्यादा plus I उत्ती ज़्यादा stability सबसे ज़्यादा third की second की फिर first की यहाँ आपको समझ में आ गया होगा आई हो next वीडियो में हम और भी example पढ़ेंगे कार्वोकेटाइन की stability और भी देखेंगे कार्वोकेटाइन की stability देखेंगे percentage factor पे भी questions करेंगे इसलिए keep watching the video don't missy